इधर कुत्ते पालने का शौक काफी बड़ा है। आजकल सोशल मीडिया पर गली मोहल्ले के कुत्तों पर काफी फोकस किया जा रहा है। यूट्यूबर गली मोहल्लों में सजे सजाए सेट पर शूटिंग करते नजर आ जाएंगे। इन्हें लाड़ में लड्डू तो कहीं कुछ और नाम देकर वाह वाही लूटते नजर आ जाएंगे। इनके प्रति सहानुभूति रखने का संदेश दिया जा रहा है। सड़कों पर ड्रमों में इनके रहने व सोने के लिए घर बनाए गए हैं। कहा जा रहा है हम इनसे प्यार करेंगे तो ये भी हमसे प्यार करेंगे, इसलिए मिलजुल कर हमें इनके भोजन की व्यवस्था करनी चाहिए। साथ में एक संदेश और दिया जा रहा है कि हमें इन सबको नसबंदी का इंजेक्शन लगवाना नहीं भूलना चाहिए, ताकि इनका परिवार आगे न बढ़ सके। तर्क दिया गया कि आवारा कुत्तों को नगर पालिका वाले पकड़ ले जाएं और मार दें, इससे अच्छा है प्यार से नसबंदी करा दी जाए। ऐसा करने से यूट्यूबर को व्यूअर मिल जाते हैं। दूसरी ओर कहीं कहीं तो आजकल आवारा कुत्ते अखबारों की सुर्खियों में है। कुछ वर्ष पहले कुत्ते के काटने पर सीतापुर में तो पूरा पुलिस महकमा हरकत में आ गया था। टीवी पर कुत्ता पकड़ अभियान ऐसे दिखाया गया जैसे किसी हॉलीवुड फिल्म की शूटिंग चल रही हो। आवारा कुत्ते मारे जाने के समाचार सुर्खियों में आने लगे। सरकार एकदम हरकत में आ गई। अखबारों में आवारा कुत्तों द्वारा काटे जाने की घटनाएं अचानक बढ़ गई। अस्पतालों में एंटीरेबीज इंजेक्शनों के अकाल की सूचनाएं बढ़ने लगी। इसका श्रेय आवारा कुत्तों को मिलना चाहिए। इधर महानगरों में कुत्ते पालने का शौक बेहद बढ़ गया है। यहाँ लगभग हर नस्ल का कुत्ता देखने को मिल जाएगा। सुबह सुबह साहब कुत्ते के साथ अपने कैंपस में घूमते मिल जाएंगे। असल में इस समय कुत्ता साहब को घुमाता है, वो शौच करने की जगह ढूंढ रहा होता है। उन्हें इससे कोई मतलब नहीं कि कुत्ता कहाँ शौच कर रहा है। मैंने पूछा केवल कुत्ता क्यों, कुतिया क्यों नहीं पालते? जवाब मिला कि तब तो पूरी बिल्डिंग के कुत्ते मेरे घर के बाहर लाइन लगा देंगे। जब मैंने उनसे पूछा कि ऐसे तो आठ दस साल बाद कुत्तों की रेस समाप्त हो जाने का खतरा मंडराएगा, तो उनका कहना था ऐसे थोड़ी न होता है। असल में निन्यानवे प्रतिशत फ्लैट्स में केवल कुत्ते ही पले हुए हैं। अगर ये प्रवृत्ति जारी रही तो आने वाले पच्चीस वर्षों में कुत्ते रेयर एनिमल की श्रेणी में गिने जाएंगे। हमारी पोजीशन भी चीन की तरह हो जाएगी, जहां वर्ड्स देखने नहीं मिलती। गौरैया की तरह अगला नंबर शायद कुत्तों का हो।